हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में। अगर आप पहली बार मां बनने जा रही हैं तो आपको सभी लोग ये तो बताएंगे कि pregnancy के दौरान आपको क्या क्या नहीं करना चाहिए, लेकिन आपको ये कोई नहीं बताता कि आपको किन कंडीशन में अपने डॉक्टर से तुरंत मिलना चाहिए ताकि आपका miscarriage ना हो जाए। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि miscarriage क्या होता है, आप miscarriage के चांसेस को कैसे कम कर सकती हैं और आपको pregnancy के दौरान miscarriage के समय कौन से लक्षण दिखाई देंगे ताकि आप अपने डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट कर सकें। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करें। और pregnancy से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए सबसे पहले समझते हैं कि miscarriage क्या होता है, क्यों होता है। तो अगर pregnancy के 20वें सप्ताह से पहले आपकी pregnancy अबॉर्ट हो जाती है तो उसको हम miscarriage बोलते हैं। खास तौर पर miscarriage pregnancy की पहली तिमाही में यानी कि शुरुआत के 3 महीने में सबसे ज़्यादा होता है और इस पर आपका कोई भी कंट्रोल नहीं होता। अब बात करते हैं कि miscarriage क्यों होता है। तो अगर आपका प्लेसेंटा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है या फिर माँ को शिशु तक खून पहुंचाने में दिक्कत आ रही है या फिर भ्रूण के अंदर क्रोमोसोम गलत संख्या में मिली है तो फिर आपका miscarriage हो सकता है। इसके अलावा अगर आपके यूट्रस में रसोली बन गई है या फिर आपको PCOS की प्रॉब्लम है या फिर आपका सर्विक्स का मुंह बहुत ज़्यादा कमज़ोर है तो इन सभी कंडीशन में ही आपका miscarriage हो जाता है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि PCOS या फिर PCOD क्या होता है तो उसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, लिंक ऊपर I card में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। वैसे अगर मैं मुख्य तौर पर बताऊं तो PCOS में आपकी ओवरी बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है, जिसकी वजह से शरीर के अंदर हार्मोन का संतुलन बिगड़ने लगता है और इसकी वजह से ही आपका miscarriage होता जाता है। इसके अलावा सर्विक्स की मांसपेशियां कमजोर होने पर भी miscarriage हो जाता है, क्योंकि pregnancy की शुरुआत में ही आपके सर्विक्स का मुंह खुल जाता है, जिससे miscarriage हो जाता है। चलिए अब बात करते हैं कि आप अपने miscarriage के चांसेस को कम कैसे कर सकते हैं। तो miscarriage होने का सबसे बड़ा एक कारण होता है शरीर में फॉलिक एसिड की कमी हो जाना। ऐसे में अगर आप चाहें तो डॉक्टर से कंसल्ट करके अपने लिए फॉलिक एसिड की गोलियां भी प्रिस्क्राइब करवा सकते हैं। आपको रोजाना 400 माइक्रोग्राम फॉलिक एसिड की गोलियां लेने से जन्म विकारों के कारण होने वाले miscarriage के खतरे को कम किया जा सकता है। इसके लिए आपको कंसीव करने से पहले ही फॉलिक एसिड को लेना शुरू कर देना चाहिए। इससे आपको काफ़ी फायदा होगा और ये आपको पूरे 9 महीने तक लेते रहना है। तो ये तो मैंने आपको बताया कि miscarriage क्या होता है और क्यों होता है और आप इसको कैसे रोक सकते हैं।
अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको miscarriage के दौरान कौन से लक्षण दिखाई देंगे। तो उसमें सबसे पहला लक्षण होता है ब्लीडिंग होना। Pregnancy के शुरुआती 3 महीने में आपको ब्लीडिंग हो सकती है और हर ब्लीडिंग को miscarriage नहीं समझा जा सकता, क्योंकि pregnancy के शुरुआती 3 महीने में ब्लीडिंग होना बहुत ही नॉर्मल सी बात होती है। ज़्यादातर मामलों में कपड़ों पर सिर्फ खून के हल्के फुल्के धब्बे ही लगते हैं, लेकिन miscarriage में ब्लीडिंग पहले तो हल्की होती है, फिर धीरे धीरे ज़्यादा होना शुरू हो जाती है। ये ब्लीडिंग आपको नॉर्मल पीरियड से ज़्यादा होगी। अगर आपको pregnancy के दौरान ब्लीडिंग हो रही है और ब्लीडिंग में खून का रंग भूरे की जगह चमकीला लाल है या फिर आपको ऐंठन हो रही है, तो हो सकता है कि ये miscarriage हो और आपको इसके लिए तुरंत के तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। Miscarriage का दूसरा लक्षण है ऐंठन होना। ब्लीडिंग के बिना भी miscarriage हो सकता है, तो ऐसे में अगर आपको ऐंठन महसूस हो रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि आपका गर्भाशय अंदर से फैल रहा है, तो ये भी एक लक्षण हो सकता है कि आपका miscarriage हो सकता है। ऐसे में अगर आपको ऐंठन ये नहीं हो रही है या फिर आपके कॉन्ट्रैक्शन बढ़ते चले जा रहे हैं, आपको और थोड़ी थोड़ी देर में दर्द होना शुरू हो रहा है, तो फिर आपको अपने डॉक्टर से जरूर मिलना चाहिए, क्योंकि अगर आपकी ऐंठन लगातार बढ़ती जा रही है तो हो सकता है कि आपका miscarriage हो रहा हो। तीसरा लक्षण है तेज और लगातार होने वाला दर्द। Pregnancy के दौरान शरीर में कई तरह के बदलाव आते हैं और इस दौरान आपको अलग अलग तरीके के दर्द भी होते हैं। ऐसे में कभी कभी आपको दर्द होना बहुत ही नॉर्मल सी बात है, क्योंकि अब आपका गर्भाशय बढ़ रहा है और आपके बाकी अंगों पर दबाव डाल रहा है, जिसकी वजह से आपको दर्द होने लगता है। लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द हो रहा है या फिर चुभने वाला दर्द हो रहा है तो एक बार डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि हो सकता है कि ये भी आपको संकेत दे रहा हो कि आपका miscarriage हो रहा है। चौथा लक्षण हो सकता है pregnancy में होने वाले लक्षणों में कमी आना। अगर आपकी pregnancy की पहली तिमाही चल रही है और इसी दौरान आपको pregnancy के लक्षणों में कमी आ जाती है, जैसे कि आपको मॉर्निंग सिकनेस होना कम हो जाए या फिर आपको ब्रेस्ट टेंडरनेस यानी कि आपके ब्रेस्ट छूने पर आपको दर्द होना कम होने लगे या आपको उल्टी और मतली आना कम होना शुरू हो जाए, तो समझ लीजिए कि ये भी एक खतरे की घंटी है। अगर आपको pregnancy की दूसरी तिमाही में प्रवेश करने से पहले ही pregnancy के शुरुआती लक्षणों में कमी महसूस होने लगती है तो समझ लीजिए कि आपका miscarriage हो रहा है और आपको डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए। उम्मीद है कि अब आप समझ गई होंगी कि आपको किन बातों का खास ख्याल रखना है, कब आपको अपने डॉक्टर से मिलना है। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, जल्दी से वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अब अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें comment बॉक्स में comment कर सकते हैं, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।